Good morning dear students. आज के इस टॉपिक में बेसिकली हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे डेवलपमेंट ऑफ गैमेटोफाइट्स। जैसा कि हम लोगों ने लास्ट टॉपिक में देखा था क्या टाइप्स ऑफ ओव्यूल और ओव्यूल के बारे में स्ट्रक्चर्स और ओव्यूल कैसा दिखता है, ये सब हम लोगों ने डिस्क्राइब किया था। सो स्टूडेंट, इसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ किसे देखेंगे, गैमेटोफाइट को देखेंगे, यानी गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट कैसे होगा। सो स्टार्ट करते हैं अपना सबसे first gametophyte, that is the male gametophyte. देखा जाए, हालांकि हम लोग सारे लोग जानते हैं कि सबसे फर्स्ट डेवलपमेंट मेल गैमेटोफाइट का होता है, जो कि क्या बनाता है, पॉलन ग्रेन बनाता है। मतलब कि ये जो पॉलन ग्रेन है यही बेसिकली क्या चीज है, यही pollen grain first male gametophyte होता है और यही बेसिकली क्या करता है, Reproduction में सबसे ज्यादा मदद करता है। डियर स्टूडेंट्स, याद रखिएगा इसमें क्या होता है, size of nucleus continuous increase करता है और डिवाइड करता है माइटोटिकली, यानी साइज ऑफ न्यूक्लियस इंक्रीज हुआ, माइटोटिकली डिवाइड हुआ, क्लियर है। माइटोटिकली डिवाइड करने के वजह से बेसिकली क्या किया, प्रोड्यूस किया वेजिटेटिव सेल्स। यानी देखो अब क्या है कि दो टाइप के सेल्स होते हैं पॉलन ग्रेन में। ये क्या चीज है, ये अपना पॉलन ग्रेन है, ठीक है। इस पॉलन ग्रेन में देखो एक्साइन और इंटाइन जनरली क्या चीज है, प्रेजेंट है, है ना। इसमें देखना कि अब क्या है, वेजिटेटिव सेल्स जनरेट कर गया, देखो यहां पर वेजिटेटिव सेल्स, लेकिन क्या यहां पर कोई एक स्मॉलर सेल्स भी तो डेवलप किया ना। ये स्मॉलर सेल्स को अपन बेसिकली क्या कह सकते हैं, स्मॉलर सेल्स का नाम क्या हो गया, जनरेटिव सेल्स हो गया। यानी जो जनरेट करने वाले सेल्स होते हैं उसे जनरेटिव सेल्स कहते हैं। अब जरा देख लो इसी स्टेज पर, यानी जब पॉलन ग्रेन बन जाएगा तब एंथर में डेहिसेंस होगा, जैसे ये था ना एंथर, बोलो, एंथर फटेगा, एंथर फटने के बाद क्या होगा, पॉलन ग्रेन सारे हवा में बढ़ जाएंगे और यही पॉलन ग्रेन बेसिकली क्या करेगा, इस शेप में कन्वर्ट हो जाएगा। ये दिख रहा है एक छोटा सा पॉलन ग्रेन। डियर स्टूडेंट्स, अब जरा ये समझो कि जब डेहिसेंस होगा, पॉलन ग्रेन रिलीज होगा, तब क्या होगा कि लार्ज और majority of the flowering plant basically जो भी होंगे, है ना, लार्ज या फिर मेजॉरिटी ऑफ प्लांट्स, ये बेसिकली क्या करेंगे, two celled stage pollen grain shed करेंगे। क्या करेंगे, two celled stage pollen grain को सेड करेंगे, यानी निकालेंगे बॉडी से। टू सेल्ड स्टेज का मतलब जिसे अपन क्या कह सकते हैं, that is vegetative और जनरेटिव सेल्स कहते हैं। अब ये क्या होगा कि जैसे ही स्टिग्मा पर पहुंचा, स्टिग्मा पर पहुंचने के बाद बेसिकली क्या किया, जर्मिनेशन टेक्स प्लेस किया, किसका, जनरेटिव सेल्स, यानी जनरेटिव सेल्स डिवाइड होगा और क्या बनेगा, टू मेल गैमेट बनेगा। बोलिए हाँ या ना। अब स्टिग्मा पे डिवाइड होने के बाद जैसे ही टू मेल गैमेट बना, तब उसी जगह जो इसका इंटाइन है, इंटाइन भी बेसिकली क्या करेगा, एक्सटेंड करेगा, और एक्सटेंड करने के वजह से क्या बनाएगा, पॉलन ट्यूब बनाएगा। क्लियर है? और इसी पॉलन ट्यूब के अंदर जरा देखो क्या चीज है, मेल गैमेट्स जो है वो क्या करेगा, प्रेजेंट होगा। क्लियर है डियर स्टूडेंट्स? ये बेसिकली अब इस टाइप में देखो पॉलन ग्रेन का तो जर्मिनेशन हुआ ना, इस टाइप के पॉलन ग्रेन जर्मिनेशन को अपन ex situ development of male gametophyte कहते हैं। क्या कहते हैं? Ex situ development of male gametophyte. अब कहोगे कि सर ये एक्स सीटू कैसे हुआ? तो देख बेटा, इसका ग्रोथ जो है ना वो स्टिग्मा पर डिपेंड है। जब तक ये स्टिग्मा पर जाएगा नहीं तब तक पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन करेगा नहीं।
नाउ अब आगे देखो, अब जैसे ही देखा जाए, जैसे देखो किसका कि कुछ प्लांट्स होते हैं जिसे अपन सीरियल्स कहते हैं, जिसमें इन सीरियल्स, अब सीरियल्स में क्या होता है कि जो जनरेटिव सेल्स होते हैं डिवाइड होते हैं, डिवाइड होने के बाद क्या करता है, टू मेल गैमेट फॉर्म करते हैं। क्लियर है? जिसमें, जिसमें पॉलन ग्रेन जो होता है रिमेन इनसाइड। क्लियर है? कहां पे रह जाता है? अंदर के साइड पे ही प्रेजेंट हो जाता है और डेवलपमेंट ले पाता है, यानी एंथर के अंदर। अब इस टाइप के डेवलपमेंट को अपन क्या कहेंगे पता है? That is in situ development of male gametophyte. मतलब कि यहां पर जो पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन कर रहा था, इसमें पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन नहीं होगा डियर स्टूडेंट्स, ये ध्यान रखना। सो, इसी चीज को क्या कहेंगे? In situ development of male gametophyte. अब जरा समझो, ये जो भी स्टेज रहा, ये स्टेज किसका रहा? मेल गैमेटोफाइट का रहा। मतलब ये सारे पार्ट्स किसके हो गए? डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट हुए। अब हम लोग फीमेल के तरफ बढ़ते हैं। किसके तरफ? फीमेल के तरफ। यस, फीमेल गैमेटोफाइट, जिसमें आपको सबसे ज्यादा समझना है और अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करना है, आगे पीछे ना कर दे वरना बहुत ही ज्यादा परेशानी झेलनी पड़ेगी आपको।
Female gametophyte. अब जैसा कि हम लोगों ने ओव्यूल का डेवलपमेंट देखा था, याद है? नहीं याद है तो कोई बात नहीं, लास्ट वाले वीडियो लेक्चर्स पे जाएं और उसमें ऑब्जर्व करें। अब जो भी होगा, मतलब कि इसमें किसका फॉर्मेशन होगा, मेगास्पोर, यानी फॉर्मेशन ऑफ मेगास्पोर होगा। इसी मेगास्पोर का जो दूसरा नाम है उसे क्या कह सकते हैं, एम्ब्रियो सैक कहेंगे। क्लियर है? वो भी किसके अंदर, इनसाइड मेगा स्पोरेंजियम के अंदर। क्यों? क्योंकि यही मेगा स्पोरेंजियम जो है वो क्या चीज है, ओव्यूल है डियर स्टूडेंट्स। और इसी पूरे एंटायर इवेंट को अपन एक नाम देते हैं जिसका नाम कहते हैं मेगा स्पोरोजेनेसिस। क्या नाम देते हैं? मेगा स्पोरोजेनेसिस। देखा जाए अब कहोगे कि फॉर्मेशन कैसे होगा मेगास्पोर का, सबसे पहले तो अब डायग्राम से समझो। जैसे मान लो ये, अ, फ्लावर का एक पार्ट है जिसमें आउटर वाला एपिडर्मिस को बता रहा है, अंदर वाला हाइपोडर्मिस को। इसी जगह एपिडर्मिस हाइपोडर्मिस के बिहाफ पर ये जो सेल्स है इसका नाम क्या है, आर्कीगोनियल सेल्स कहते हैं इसे। अब ये आर्कीगोनियल सेल्स आगे चल करके डिवाइड होता है दो सेल्स में। जैसे आउटर साइड वाले को क्या कहते हैं, प्राइमरी पैरिटल सेल्स कहते हैं, जबकि इनर साइड वाले को क्या कह सकते हैं, प्राइमरी स्पोरोजिनस टिश्यू कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राइमरी स्पोरोजिनस टिश्यू कहते हैं। अब स्टूडेंट समझो कि अब जो भी डिवीजन स्टार्ट हुआ वो किसमें स्टार्ट हुआ, तो प्राइमरी या फिर आर्की गोनियल सेल्स में। बेटा एक और नाम है इसका, इसका नाम है आर्की स्पोरियल सेल्स। अगर कोई एरर लेस बायोलॉजी पढ़ रहा होगा तो उसमें आर्की स्पोरियल मिलेगा, ठीक है। ये कहां पे प्रेजेंट होता है? न्यूक्लियर हाइपोडर्मिस पे प्रेजेंट होता है। अब ये क्या करेगा? डिवाइड करेगा, क्लियर है। डिवाइड करने के बाद ये आर्कीस्पोरियल या फिर आर्कीगोनियल सेल्स डिवीजन इसका दो टाइप में होगा। क्या चीज? अभी तो फिलहाल पेरिक्लाइनल है, पेरिक्लाइनल डिवीजन करेगा, बोलिए हाँ या ना। पेरिक्लाइनल डिवीजन करने के बाद दो बनाएगा, आउटर, आउटर को क्या बनाया? प्राइमरी पैराइटल सेल्स बनाया, पीपीसी लिख सकते ना अपन, क्या है पीपीसी, इसका नाम है प्राइमरी पैराइटल सेल्स। इनर क्या बनाया, नाम लेंगे प्लीज, इनर बनाया प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल्स यानी पीएससी बनाया। कोई दिक्कत है डियर स्टूडेंट्स? ठीक है। अब यही दोनों किसके जैसा एक्ट किया? यही दोनों एक्ट किया मेगा स्पोर मदर सेल्स के जैसा। किसके जैसा एक्ट किया? मेगा स्पोर मदर सेल्स के जैसा। कोई दिक्कत है डियर स्टूडेंट्स? अब, अब जरा देख लेना, अब primary sporogenous mega spore mother cells के तरह ये दिख गया, देखो इसे एमएमसी कहें अपन। अब यही आगे चल करके ओव्यूल के टाइप का फॉर्मेशन डिटरमाइन करेगा, जैसे कि लीनियर टेट्राड ऑफ मेगास्पोर खड़ा कर दिया ना, उसी टाइप में डियर स्टूडेंट्स। अब जिसमें कि चार जो होंगे वो ये तीन डीजनरेट हो जाएंगे और ये लोअर वाला जो होगा यही क्या करेगा, ग्रो करेगा, और बाकी तीन डीजनरेट कर जाएंगे। देखो इसमें डायग्राम में दिखाया गया है डीजनरेटिंग माइक्रोस्पोर और एक फंक्शनल। यही करते करते फंक्शनल का न्यूक्लियस डिवाइड होगा एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ जैसे ही पड़ा ये आठ ऑटोमेटिक अरेंज हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फुल्ली डेवलप्ड एम्ब्रियो सेक का फॉर्मेशन करेगा। ये क्या चीज है अपना, ये अपना एम्ब्रियो सेक है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अब समझो कि अब जो ओव्यूल होंगे इस जगह पर, ये ओव्यूल होंगे दो टाइप के। अब कहोगे सर कैसे? आपने पहले भी सिक्स टाइप्स बता दिए थे। पहला टाइप का बेटा नाम जो होगा यहां पर that is क्रासिन्यूक्लिएटो, पहला टाइप का ये। अब कहोगे कि सर इसमें क्या है? समझो इसमें कुछ नहीं है, बल्कि क्या होता है कि इसमें प्राइमरी पैरिटल सेल्स जो होते हैं एक्चुअल में डिफरेंशिएट होंगे, है ना, ये क्या होंगे? डिफरेंशिएट होंगे और फॉर्म करेंगे न्यूसेलस को, जिसका एग्जाम्पल जो है कैप्सेला, दूसरा ब्रासिका, जो क्या है पॉली पेटेलस है डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट सेकंड अगर देखोगे तो इस चीज का नाम टेन यूनिक्लिएटो कहते हैं इसे। इसमें क्या होता है जरा समझना, इसमें जो होता है प्राइमरी पैरिटल सेल्स डिफरेंशिएट ही नहीं होता है, यानी प्राइमरी पैरिटल सेल्स जो होते हैं नो डिफरेंशिएशन, क्लियर है। और जब डिफरेंशिएशन करेगा तो न्यूसेलस बनेगा ही नहीं, और जब न्यूसेलस बनेगा ही नहीं तो कुछ फॉर्म करेगा नहीं, जिसका एग्जाम्पल क्या हो जाता है, इसका एग्जाम्पल हो जाता है डाइकॉट्स विथ यूनिटेगमिक ओव्यूल्स। अब कहोगे सर ये यूनिटेगमिक किसे कहते हैं? बेटा आपको पहले ही बताया गया था यूनिटेगमिक का नाम बेसिकली इंट्यूगमेंट्स का कहा गया है। अगर एक इंट्यूगमेंट होगा तो उसे अपन यूनिटेगमिक कहेंगे, दो इंट्यूगमेंट्स होगा उसे बाइटेगमिक कहेंगे, और ये इंट्यूगमेंट्स बेसिकली कवरिंग होता है किसका, ओव्यूल का।
अब समझिए आगे, अब जरा देख लेना मेगा स्पोर मदर सेल्स, इसमें देखो functional mega spore mother cell से डिवाइड करना गया, मियोसिस किया जिसमें कि तीन डीजनरेट कर गया और एक ही बेसिकली डिवाइड किया। बोलो हाँ या ना? ये डिवाइड माइटोटिकली कर रहे हैं, है ना? डिवाइड करते करते अल्टीमेटली बेसिकली इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि नंबर ऑफ एंडोमाइटोटिक डिवीजन, क्या चीज? नंबर ऑफ एंडोमाइटोटिक डिवीजन, कितना एंडोमाइटोटिक किया डिवीजन? एक दो तीन, कितना किया? तीन, थर्ड सेकेंड वन, यानी टोटल तीन एंडोमाइटोटिक डिवीजन किया और अल्टीमेटली क्या बनाया? एम्ब्रियोसेक का फॉर्मेशन किया। अब इसमें जरा समझो, जहां पे एंटीपोडल रीजन है ये एक्चुअल में चलाजा रीजन है। तीन डिफ्रेंशिएट करने के बाद किसमें बन गया? एंटीपोडल सेल्स में बन गया, जो जैसे ही बेसिकली कह सकते हो कि डिवाइड होगा या फिर एग सेल फर्टिलाइज होगा, एंटीपोडल सेल से डीजनरेट कर जाएगा, न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करेगा। सेंटर में जो प्रेजेंट है वो क्या बन गया? फ्री न्यूक्लियाई बन गया। और ये साइड अरेंजमेंट कुछ ऐसा हो गया जिसमें सिनर्जिड्स को अपन हेल्पर भी कहते हैं, हेल्पर सेल्स। क्यों? क्योंकि ये गाइड करता है किसे? पॉलन ट्यूब को। Filiform apparatus finger like structure है जो कि गाइड करने में मदद करता है, ठीक है। और एग सेल्स आप जानते हो जो फर्टिलाइज होगा और फर्टिलाइज होकर के क्या बनाएगा? Sushant Kumar. नहीं भाई, ये फर्टिलाइज होकर के न्यू प्लांट का फॉर्मेशन करेगा। कोई दिक्कत नहीं ना? अब जरा समझो, अब जैसे कि देख लेना कि ये सिनर्जिड, फिलीफॉर्म एपरेटस, ये सब सारा कुछ किया तो याद रख लेना इसी जगह पर बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट, क्या तुम आंसर दे पाओगे? सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट पहले भी डिस्क्राइब किया, अभी आप मेरे कमेंट सेक्शन में इसे बताओगे कि सर ये सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएट कैसा हुआ। डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो यहीं तक। अब हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में टाइप ऑफ पॉलिनेशंस और पॉलिनेशंस के बारे में डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट्स, तब तक के लिए।